हाँ जी, सत श्री अकाल this is me advocate Gurjant Singh. आशा करता हूँ सब लोग स्वस्थ होंगे। साथियों, आज हम डिस्कस करते हैं डीजे और लाउड स्पीकर को लेकर क्या कानून है। देखिए, आप सब पार्टी में जाते होंगे, डांस फ्लोर पर एक नोटिस देखा होगा, उसमें लिखा रहता है कि 10 बजे के बाद डीजे बजाना अपराध है, साथ ही जुर्माने की रकम भी लिखी रहती है। दरअसल इससे संबंधित कानून है ध्वनि प्रदूषण कानून 2000 के मुताबिक रात 10 बजे से सुबह 6 बजे तक लाउड स्पीकर और डीजे बजाने पर पाबंदी है। हालांकि इसे लेकर कोई बाध्यता नहीं है। राज्य सरकार को यह अधिकार दिया गया है कि वह कुछ शर्तों के साथ रात 12 बजे तक लाउड स्पीकर और डीजे बजाने की इजाज़त दे सकती है, लेकिन रात के 12 बजे के बाद किसी को भी लाउड स्पीकर या डीजे बजाने की इजाज़त नहीं है। ऐसा करना गैर कानूनी है, यानी अपराध की श्रेणी में आता है। इस बारे में राष्ट्रीय हरित अधिकरण यानी एनजीटी, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल, ये कह चुका है कि एक तय सीमा से तेज लाउडस्पीकर और डीजे बजाने की इजाज़त नहीं दी जा सकती। अब हमें ये जानना ज़रूरी है कहाँ कितने शोर की इजाज़त है। देखिए, ये जो शोर होता है ये डेसिबल की लिमिट में होता है। अगर इंडस्ट्रियल इलाका है तो वहाँ पर दिन में 75 और रात में 70 डेसिबल की लिमिट में आप शोर मचा सकते हैं, मतलब नॉइज कर सकते हैं। व्यावसायिक इलाका है तो वहाँ पर पैंसठ डेसिबल और रात में पचपन। ऐसे ही जो रिहायशी इलाके हैं वहाँ पर पचपन डेसिबल तक की लिमिट में आप साउंड पॉल्यूशन कर सकते हैं, noise polution कर सकते हैं, और रात में 45 तक। और जो साइलेंस जोन आ जाते हैं वहाँ पर आप 50 डेसिबल की लिमिट में और रात में 40 डेसिबल की यूनिट में आप शोर मचा सकते हैं इजाज़त लेकर। अब हमें ये जानना ज़रूरी है, क्या लाउड स्पीकर आपके मौलिक अधिकारों का हनन कर रहे हैं? तो देखिए, इसका जवाब है हाँ। इस बारे में सुप्रीम कोर्ट कह चुका है कि संविधान के अनुच्छेद 21 में जीवन जीने के अधिकार के तहत ध्वनि प्रदूषण मुक्त वातावरण में रहने का अधिकार भी आता है। किसी को धार्मिक आयोजन या सांस्कृतिक आयोजन के नाम पर भी यह छूट नहीं मिलती है। कोई किसी को भी जबरन भजन, गाना या धार्मिक उपदेश सुनाने के लिए बाध्य नहीं कर सकता है। आपने कभी ना कभी यह सुना होगा या फिर पढ़ा होगा कि आपके अधिकारों की सीमा वहीं तक है जहां से दूसरों के अधिकारों का हनन ना हो। अगर देर रात तक लाउडस्पीकर या डीजे बजाने से किसी की नींद खराब होती है या मानसिक स्वास्थ्य पर असर पड़ता है तो यह उसके मौलिक अधिकारों का हनन है। इसके खिलाफ पीड़ित व्यक्ति को अधिकार क्या है? देखिए, अनुच्छेद 32 के तहत सीधे सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटा सकते हैं। अनुच्छेद 226 के तहत सीधा हाई कोर्ट जा सकते हैं। रात में लाउडस्पीकर और डीजे बजाने पर रोक लगाने की मांग भी कर सकते हैं। धारा दो सौ अड़सठ IPC के तहत मुकदमा दर्ज करवाया जा सकता है। इसमें दो सौ रुपये का जुर्माना लगाया जा सकता है। तो देखिए, अब ये जानना जरूरी है, क्या अगर किसी की शादी में डीजे बज रहा है, स्पीकर बज रहा है, तो क्या आप उसके खिलाफ कोई शिकायत कर सकते हैं? तो देखिए, बिल्कुल कर सकते हैं। शादी या किसी समारोह में बज रहे लाउड स्पीकर की आवाज़ पब्लिक nuisance की श्रेणी में आता है। इसके अलावा मंदिर, मस्जिद, चर्च, गुरुद्वारे समेत अन्य सार्वजनिक स्थानों पर तेज साउंड स्पीकर बजाना भी पब्लिक nuisance ही माना जाता है। अगर आम लोगों को इन लाउड स्पीकर से परेशानी होती है तो वो कानून के तहत कार्रवाई के लिए अपील कर सकते हैं। इसके लिए IPC की धारा 290 और 291 के तहत जेल और जुर्माने के भी प्रावधान हैं। देखिए, अब जो तेज शोर है डीजे का, लाउड स्पीकर का, इससे आपकी सेहत के ऊपर क्या असर पड़ता है? देखिए, नींद प्रभावित हो सकती है, दिल की बीमारियों का खतरा बढ़ सकता है, साइकोफिजियोलॉजिकल असर पड़ सकता है, माइग्रेन ट्रिगर हो सकता है, डिप्रेशन और डेमेंशिया के कारण भी बन सकते हैं। सो, अगर आप कहीं तंग हैं किसी लाउड स्पीकर या फिर डीजे की साउंड से, जो कि आपको लग रहा है कि भी एक्सेसिव साउंड है, रात के 12 बजे के बाद बज रहा है, रात के 10 बजे के बाद बज रहा है, तो आप ऊपर बताए गए जो मैंने आपको सॉल्यूशंस दिए हैं उसके अकॉर्डिंग आप शिकायत दर्ज कर सकते हैं। आशा करता हूँ आप लोगों को मेरी जानकारी लाभदायक लगी हो। लाभदायक लगी हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं, लाइक कमेंट करते रहें। धन्यवाद।